नमस्कारम साथियों, मेरा YouTube channel Suvidha 2010 में प्रेम पूर्वक अभिनंदन। मैं हूं रविकांत भगत। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आने वाले माध्यमिक परीक्षाओं के महत्वपूर्ण एवं अति आवश्यक तथ्यों को जानकारी नए अंदाज से आसान और सरल शब्दों में बताएंगे। ध्यान से सुने, देखें और समझें। दूसरे साथियों को भी शेयर कर दें ताकि आने वाले माध्यमिक परीक्षा यानी कि मैट्रिक परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्नों को समझने में और उसका उत्तर देने में किसी प्रकार की कोई समस्या न हो। आसानी से आपको, आपके साथियों को परीक्षा में उच्च अंक प्राप्त हो, इसी शुभकामनाओं के साथ शुरू करते हैं आज का वीडियो। एक नजर से जानें कैसे होगा प्रश्न पत्र, 90% अधिक अंक के साथ आसानी से कैसे करें पास। आज हिंदी विषय के बारे में बात करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में अन्य विषयों के बारे में भी चर्चा करेंगे। अब तक अगर मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाले वीडियो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। विषय है हिंदी। मैट्रिक के मॉडल प्रश्न पत्र के अनुसार हिंदी में कुल 90 अंक का लिखित परीक्षा होगा तथा 10 अंक विद्यालय से दिया जाएगा। 90 अंक विभाजन किस प्रकार का होगा, चलिए हम लोग देखते हैं। प्रश्न संख्या के साथ साथ उसका अंक विभाजन कैसे होगा। हिंदी के प्रश्न पत्र में कुल 4 खंड होगा। खंड क में अपठित गद्यांश एवं अपठित काव्यांश होगा जिसमें 20 अंक निर्धारित है। खंड ख में व्यवहारिक व्याकरण, इस खंड में कुल 20 अंक का प्रश्न पूछा जाएगा। खंड ग में पाठ्य पुस्तकों से प्रश्न पूछा जाएगा और इसमें कुल 35 अंक का निर्धारण किया गया है। खंड घ में रचना लेखन, इसमें कुल 15 अंक दिया जाएगा। तो चलिए एक एक करके सभी खंडों के बारे में बात करते हैं। खंड क जो है अपठित गद्यांश और अपठित काव्यांश से और अंक है 20 अंक निर्धारित किया गया है। इस अंक में 10-10 अंक का कुल 2 पाठ होगा। पहला पाठ अपठित गद्यांश से होगा जिसमें भी 10 अंक होगा। इस भाग में 3 प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे। पहला है बहुविकल्पी प्रश्न जो कुल 4 प्रश्न होगा और प्रत्येक प्रश्न का एक एक अंक होगा। इसमें से जो विकल्प सही है उसको चुनना होगा। दूसरा है रिक्त स्थान पूर्ण के बारे में भी होगा, इसमें 2 अंक रहेगा और दोनों में एक एक अंक निर्धारित होगा। तीसरा, तीसरा जो प्रश्न है वो प्रश्नोत्तरी के ऊपर होगा जो आपको दो दो अंक के 2 प्रश्न होंगे, इस यानी कि कुल 4 प्रश्न। इस प्रकार के इस खंड से आपको 10 अंक प्राप्त होगा। पार्ट 2 में अपठित काव्यांश के बारे में होगा, इसमें भी 10 अंक का निर्धारण किया गया है और इसमें 3 प्रकार का प्रश्न पूछा जाएगा। पहला है बहुविकल्पीय प्रश्न, जो कुल चार प्रश्न होगा, प्रत्येक प्रश्न का एक एक होगा, अंक होगा, अर्थात चार गुणा एक बराबर चार, मतलब आपको प्रत्येक प्रश्न का एक एक अंक मिलेगा। इसमें भी रिक्त स्थान पूर्ण के लिए दो अंक रहे, दो प्रश्न रहेगा, जिसमें एक एक अंक यानी कि कुल दो अंक का प्रश्न होगा। तीसरा तरह का जो प्रश्न होगा वो प्रश्न उत्तरी होगा, जो दो अंक का दो प्रश्न होगा और प्रत्येक प्रश्न का दो दो अंक यानी कि चार अंक मिलेगा। तो चलिए अब बात करते हैं खंड ख का। खंड ख में व्यवहारिक व्याकरण होगा, जिसमें कुल 20 अंक दिया जाएगा। इस खंड में कुल तीन प्रश्न होंगे। प्रत्येक प्रश्न का विभाजन इस प्रकार होगा। पहला प्रश्न जो है ना बहुविकल्पीय होगा, कुल प्रश्न 10 होगा और प्रत्येक प्रश्न का एक एक अंक होगा, यानी कि एक एक प्रश्न के लिए एक एक अंक दिया जाएगा। इसमें बहुविकल्पीय होगा, इसलिए जो सही है यानी कि सही प्रश्नों को आपको उत्तर लिखना होगा। इसमें चार विकल्प रहेगा, चार में से किसी एक का ही आपको सही रूप में चुनना होगा। दूसरा है रिक्त स्थान पूर्ण, इसमें कुल छह प्रश्न होंगे और छह प्रश्नों के लिए एक एक अंक निर्धारित है। तीसरा जो पाठ है उसमें प्रश्न उत्तरीय प्रश्न जो है ना, ये, प्रश्न उत्तर के रूप में दिया जाएगा, जिसमें चार अंक का एक प्रश्न होगा, अर्थात एक प्रश्न देने के लिए आपको चार अंक दिया जाएगा। इसमें आपका एक विकल्प ही रहेगा, यानी कि दो प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न को का उत्तर आप दे सकते हैं। अब चलिए तीसरा पाठ जो है ना, यानी कि खंड ख, नहीं खंड ग, यानी कि पाठ्य पुस्तकें जो है ये 35 अंक का होगा और पाठ्य पुस्तक से संबंधित प्रश्न इसमें पूछा जाएगा। इस खंड में कुल पांच प्रश्न होंगे जो पाठ्य पुस्तक पर आधारित होगा। इसमें भी तीन भाग होगा, गद्यांश, काव्यांश और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। पहला पाठ में गद्यांश के कुल पंद्रह प्रश्न अंक होंगे। अंकों का विभाजन बहुविकल्पीय प्रश्न एक अंक का, जिसमें एक प्रश्न होगा, तीन अति लघु उत्तरीय प्रश्न यानी कि दो दो अंक का, यानी कि दो या छह अंक जिससे उत्तर दिया गया है गद्यांश से देना होगा, और दो लघु उत्तरीय प्रश्न जो है चार चार अंक का होगा, जो पाठ्य पुस्तक के किसी भी पाठ से पूछा जा सकता है। ठीक उसी प्रकार काव्य खंड से भी कुल पंद्रह अंक का होगा। अंकों का विभाजन बहुविकल्पीय एक प्रश्न एक अंक का, तीन लघु उत्तरीय प्रश्न दो दो अंक का, और जिसका उत्तर दिया जाएगा काव्यांश में से ही देना होगा, यानी कि एक उद्धृत काव्यांश होगा उसी के अंदर देना होगा। और बाकी जो दो दीर्घ प्रश्न होगा जो चार चार अंक का होगा वो पाठ्य पुस्तक से किसी भी पाठ से यानी कि काव्यांश पाठ से ही पूछा जाएगा। उसके बाद तीसरा भाग जो है ना, इस भाग में कुल दो दीर्घ उत्तर प्रश्न पूछा जाएगा। एक प्रश्न का एक प्रश्न गद्य भाग से, दूसरा काव्य भाग से होगा। इनमें से किसी एक का उत्तर देना होगा। इसके लिए आपको पांच अंक निर्धारित है। इस प्रकार इस अंक, इस खंड से कुल पैंतीस अंक निर्धारित है। अब बात करते हैं अंतिम खंड यानी कि घ, खंड घ का जो रचना लेखन है, पांच सॉरी पंद्रह अंक का होगा। इस खंड में कुल पंद्रह अंक दिया जाएगा तथा तीन प्रश्नों का उत्तर देना है। प्रत्येक प्रश्न में पांच पांच अंक निर्धारित होगा। पहला प्रश्न किसी भी दिए गए विषय पर 150 शब्दों में निबंध लेखन लिखना होगा। इसमें आपको चार प्रश्न रहेगा, चार में से किसी एक, यानी कि चार विषय दिया जाएगा, किसी चार में से किसी एक विषय पर लिखना होगा। दूसरा प्रश्न पत्र लेखन का होगा, इसमें से भी आपको दो या चार प्रश्न रहेगा, उनमें से किसी एक का उत्तर लिखना होगा। तीसरा प्रश्न जो है विज्ञापन जागरूकता से संबंधित होगा, यानी कि कोई भी विषय पर आपको विज्ञापन लिखना होगा या जागरूकता संबंधी आपको उत्तर लिखना होगा। इस प्रकार के मैट्रिक के हिंदी प्रश्न पत्रों का प्रारूप होगा। अगर प्रश्न पत्र का प्रारूप ध्यान से देखा जाए, ठीक से समझा समझ लिया जाए तो आपको परीक्षा की तैयारी करने में आसानी होगी और आसानी से उच्च अंक प्राप्त कर परीक्षा में पास कर सकते हैं। तो साथियों, इसी के साथ इस खंड से विदा लेता हूं। फिर मिलेंगे अगले कालखंड में। वीडियो को लाइक कर अपनों को शेयर कर दें। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अवश्य सब्सक्राइब कर दें और ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि वीडियो अपलोड होते ही आपको सबसे पहले मिले। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।